आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, question कह रहे हैं कि mineral of iron contains an oxide, right. एक mineral है आयरन का जो कंटेन करता है ऑक्साइड को, जो कंटेन करते हैं 72.36% iron by mass and density आपको गिवन है इतनी, राइट। unit cell जो है वो cubic है जिसकी एज लेंथ जो है वो 839 पिकोमीटर है। आपको टोटल नंबर ऑफ एटम्स जो है वो बताना है और आयंस बताना है कितने प्रेजेंट होंगे ईच unit cell में। सो, बच्चों देखो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं। आपके पास क्या एक mineral है आयरन का जो कंटेन करता है, आपके पास आयरन कितना है 72.36% मतलब इतने ग्राम्स। सो ऑक्सीजन आपका कितना हो जाएगा, आप 100 माइनस कर दीजिए। सो ये कितना निकल कर आएगा, 100 माइनस 72.36 करा मैंने, सो 27.64 ग्राम आ गया आपका ऑक्सीजन। अब देखो बच्चों होगा क्या कि मुझे सबसे पहले यहाँ पर इसका फॉर्मूला निकालना होगा। तो फॉर्मूला कैसे निकालोगे आप, मोल्स निकालो आयरन के, वो क्या होंगे 72.36 जो भी वेट है डिवाइडेड बाय उसका मोलर मास, that is 56 जो क्वेश्चन में भी गिवन है। ये निकल कर आएगा आपका अराउंड, अगर मैं बात करती हूँ मतलब 1, फाइन। सेकेंड जो है नंबर ऑफ मोल्स अगर मैं ऑक्सीजन के निकालती हूँ, क्लियर। सो ऑक्सीजन की अगर मैं बात करूंगी, सो ऑक्सीजन का हो जाएगा आपके पास, अगर मैं देखती हूँ जस्ट अ सेकेंड, अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ आपके पास क्या होगा, यस, सो ऑक्सीजन के केस में क्या है 27.64, ये बेसिकली 1.3 है आपका, राइट, 2921 is 1.3 divided by oxygen के केस में क्या होगा 16 मोलर मास, फाइन। सो ये हो जाएगा 21.64 डिवाइडेड बाय 16 मैंने किया, सो ये 1.35, ये मोल्स आ गए मेरे पास। अब मुझे सिंपलेस्ट रेशियो निकालनी है। सिंपलेस्ट रेशियो के लिए मैं क्या करूंगी, 1.3 डिवाइडेड बाय 1.3, जो भी सिंपल रेशियो होता है ये 1 हो जाएगा, राइट। और नेक्स्ट केस में आपके पास क्या होगा, ये हो जाएगा 1 पॉइंट, तो यहाँ पर हमने गड़बड़ कर दी है, ये 27 था आपका, राइट। सो ये आपका आएगा 1.7275। सो 1.3 डिवाइडेड बाय 1.7275 अगर मैं करती हूँ, सो ये कितना निकल कर आ रहा है 1.7275, सॉरी सॉरी हमने उल्टा ले लिया, जो सिंपल स्मॉलेस्ट होता है उससे हमें डिवाइड करना होता है। 1.7275 को 1.3 से अगर मैं डिवाइड कर रही हूँ, राइट, डिवाइडेड बाय 1.3, सो ये आपका निकल कर आ रहा है 1.7275 डिवाइडेड बाय 1.3, राइट। सो ये निकल कर आ रहा है आपके पास 1.32, राइट। ये आपके पास क्या आ रहा है 1.32, क्लियर। सो अभी भी देखो हमारे पास क्या सिंपल नहीं हो पाया है। सो इसको हम और कैसे करेंगे, देखो मेरे पास क्या Fe है और मेरे पास क्या ऑक्सीजन, फाइन। सो इसको मैं कैसे कर सकती हूँ, देखो आपके पास क्या है, अगर मैं क्या कर रही हूँ इसको मल्टीप्लाई कर देती हूँ 3 से, अगर मैं इसको क्या कर रही हूँ मल्टीप्लाई कर रही हूँ 3 से, राइट। सो ये आ जाएगा थ्री और ये आ जाएगा आपके पास फोर। सो अब मेरे पास सिंपलेस्ट रेशियो आ गया, तो मतलब Fe के थ्री और ऑक्सीजन के four atoms. So empirical formula निकालना क्या था आपका, जरूरी था, राइट। अब देखो, देखो अगर आप इसको वन से मल्टीप्लाई करोगे तब भी आपको सिंपलेस्ट नंबर नहीं मिलेगा, टू से मल्टीप्लाई करोगे तब भी नहीं मिलेगा, थ्री से जैसे मल्टीप्लाई किया मेरे को एक सिंपलेस्ट नंबर मिल गया, इसलिए हमने ये एम्पेरिकल फॉर्मूला ले लिया है। अब हमारे पास क्या होता है, डेंसिटी का फॉर्मूला होता है Z into M upon N A into A cube. हमें सबसे पहले Z निकालना होगा। Z होता है कि कितने नंबर ऑफ लैटिस पॉइंट्स है आपके पर unit cell, right. So density आपको ऑलरेडी गिवन है 5.2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। Z हम निकालेंगे। M मोलर मास देखो, अगर Fe3O4 का अगर आप मोलर मास निकालोगे तो ये निकल कर आएगा 232, राइट। अवोगैड्रो नंबर आपको पता ही होता है, राइट। ए होती है आपकी एच लेंथ जो 839 पिकोमीटर गिवन है, क्लियर। पिकोमीटर है, इसको सेंटीमीटर में करोगे तो माइनस एट से मल्टीप्लाई कर दो और ओवरऑल का क्यूब ले लो। अब यहाँ से आप जब Z के लिए सॉल्व करोगे तो Z अप्रोक्सीमेटली 8 आएगा। अब क्वेश्चन में देखो आपसे बोला गया कितने नंबर ऑफ एटम्स या आयंस बोला गया unit cell में प्रेजेंट होंगे। मेरे पास फॉर्मूला क्या है Fe3O4, मतलब इसमें तीन आयरन के एटम्स हैं, राइट। और number of lattice point per unit cells कितने, एट। सो आयरन के कितने हो जाएंगे, eight into three that is twenty four. Oxygen के कितने हो जाएंगे, eight into four that is thirty two. So total कितने हो गए, फिफ्टी सिक्स। सो ये आपका फाइनल आंसर होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।